इस क्लास में हम राज्य की उत्पत्ति के बारे में अच्छे से जानने और समझने वाले हैं। अब दोस्तों प्रश्न उठता है कि राज्य की उत्पत्ति किस प्रकार से हुई होगी। तो दोस्तों इसको हम थोड़ा सा आसान भाषा में समझते हैं। तो दोस्तों जिस प्रकार से हमें अपना जन्मदिन पता है और आपको अपना जन्मदिन पता है और हमें महात्मा गांधी का जन्मदिन भी पता है। क्यों पता है? क्योंकि दोस्तों हमारा जन्म लोगों ने होते हुए देखा और आपका जन्म भी लोगों ने होते हुए देखा और इसी प्रकार से दोस्तों महात्मा गांधी का जन्म भी लोगों ने होते हुए देखा। इसीलिए हमें अपना जन्मदिन और आपको अपना जन्मदिन और हम सबको महात्मा गांधी का जन्मदिन पता है, क्योंकि उनका जन्म लोगों ने होते हुए देखा है। और इस प्रकार से दोस्तों राज्य की उत्पत्ति लोगों ने होते हुए नहीं देखी है और जब लोगों ने होते हुए नहीं देखी है तो दोस्तों अलग-अलग विचारकों ने अपनी अलग-अलग कल्पना के हिसाब से दोस्तों क्या है, राज्य की उत्पत्ति के सिद्धांत दिए हैं। और उनमें से दोस्तों महत्वपूर्ण जो सिद्धांत है वो है दैवीय उत्पत्ति का सिद्धांत और शक्ति का सिद्धांत और परिवार का सिद्धांत और सामाजिक समझौते का सिद्धांत और विकासवादी सिद्धांत। और दोस्तों इस क्लास में हम इन तीन सिद्धांतों को भी थोड़ा सा समझने वाले हैं ताकि आपका बेस मजबूत हो जाए। तो दोस्तों आइए अब हम समझने वाले हैं कि राज्य की उत्पत्ति के सिद्धांतों से आपको किस-किस प्रकार से प्रश्न पूछे जा सकते हैं। ठीक है, तो आइए समझते हैं कि किस-किस प्रकार से प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ से सबसे पहला प्रश्न पूछा जा सकता है कि राज्य की उत्पत्ति का सबसे प्राचीनतम सिद्धांत कौन सा है। तो दोस्तों सबसे प्राचीनतम सिद्धांत कौन सा है? तो दैवीय उत्पत्ति का सिद्धांत सबसे प्राचीनतम सिद्धांत है। और दोस्तों सबसे आधुनिक सिद्धांत कौन सा है? दोस्तों विकासवादी सिद्धांत को दोस्तों आधुनिक सिद्धांत या वर्तमान में दोस्तों इसी सिद्धांत को राज्य की उत्पत्ति के सिद्धांत के रूप में माना जाता है। ठीक है, और अगला दोस्तों प्रश्न पूछा जा सकता है कि समाज शास्त्रीय सिद्धांत के नाम से कौन-कौन से सिद्धांतों को जाना जाता है। तो दोस्तों शक्ति के सिद्धांत और परिवार के सिद्धांत को समाजशास्त्रीय सिद्धांत के नाम से जाना जाता है। क्यों जाना जाता है? क्योंकि जो दोस्तों समाजशास्त्रीय सिद्धांत है या शक्ति का सिद्धांत और परिवार का जो सिद्धांत है, तो दोस्तों ये किस पर ज़्यादा बल देते हैं? ये समाज पर बल देते हैं कि जो राज्य की उत्पत्ति है वो समाज के द्वारा हुई है। ठीक है, और जो दोस्तों शक्ति का सिद्धांत है, शक्ति के सिद्धांत को बल के सिद्धांत या युद्ध के सिद्धांत के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, और जो दोस्तों परिवार का सिद्धांत है, परिवार के सिद्धांत को दोस्तों रक्त के सिद्धांत के नाम से भी जाना जाता है। और वहीं पर दोस्तों अगर हम बात करते हैं सामाजिक समझौते के सिद्धांत, सामाजिक समझौते के सिद्धांत को दोस्तों अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो संविदा के सिद्धांत के नाम से जाना जाता है। और दोस्तों सामाजिक समझौते के सिद्धांत के जो विचारक हैं उनका मानना है कि राज्य की उत्पत्ति मनुष्य के द्वारा की गई है। ठीक है, और मनुष्य के द्वारा किस प्रकार से की गई है? आपसी समझौते के द्वारा राज्य की उत्पत्ति मनुष्यों के द्वारा की गई है। और जो दोस्तों दिव्य उत्पत्ति के सिद्धांत के जो दोस्तों विचारक हैं उनका मानना है कि राज्य की उत्पत्ति ईश्वर के द्वारा हुई है या ईश्वर के द्वारा की गई है। तो दोस्तों इसीलिए दैवीय उत्पत्ति का जो दोस्तों सिद्धांत है उसके विरोध में कौन सा सिद्धांत आता है? तो दोस्तों उसके विरोध में आता है सामाजिक समझौते का सिद्धांत।
दैवीय उत्पत्ति के सिद्धांत में दोस्तों इसके विचारकों का मानना है कि जो राज्य की उत्पत्ति हुई है वो ईश्वर के द्वारा की गई है। और जो दोस्तों सामाजिक समझौते का सिद्धांत है और सामाजिक समझौते के सिद्धांत को देने वाले विचारकों का मानना है कि राज्य की उत्पत्ति मनुष्यों के द्वारा आपसी समझौते के द्वारा हुई है। और दोस्तों सामाजिक समझौते के सिद्धांत के विरोध में कौन सा सिद्धांत आता है? तो दोस्तों विकासवादी सिद्धांत आता है। और विकासवादी सिद्धांत को देने वाले विचारकों का मानना है दोस्तों कि राज्य का निर्माण नहीं, राज्य का विकास हुआ है। कि राज्य की उत्पत्ति किस प्रकार से हुई है? विकास के द्वारा हुई है, या विकास का परिणाम ही क्या है? राज्य की उत्पत्ति का सिद्धांत है। ठीक है, और दोस्तों अगले प्रश्न किस किस प्रकार से पूछे जा सकते हैं? दोस्तों जो विकासवादी सिद्धांत है, विकासवादी सिद्धांत को दोस्तों अन्य किस किस नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों ऐतिहासिक सिद्धांत के नाम से भी जाना जाता है और क्रमिक विकास के सिद्धांत के नाम से भी जाना जाता है और वैज्ञानिक सिद्धांत के नाम से भी जाना जाता है और सर्वमान्य सिद्धांत के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, इस इस प्रकार से दोस्तों प्रश्न पूछे जा सकते हैं। और अगला प्रश्न पूछा जा सकता है दोस्तों कि उदारवादी सिद्धांत, कि उदारवादी सिद्धांत के नाम से कौन-कौन से सिद्धांत जाने जाते हैं या कौन-कौन से सिद्धांत उदारवादी सिद्धांत है। ठीक है, तो दोस्तों अगर हम बात करते हैं उदारवादी सिद्धांत तो सामाजिक समझौते का सिद्धांत और जो दोस्तों आपका विकासवादी सिद्धांत है, यही दोस्तों क्या हो जाएंगे, उदारवादी सिद्धांत हो जाएंगे। और अगर हम बात करते हैं दोस्तों समाज शास्त्रीय सिद्धांत तो, तो दोस्तों शक्ति का सिद्धांत और परिवार का सिद्धांत हो जाएगा। और दोस्तों अगर हम बात करते हैं राजनीतिक सिद्धांत के नाम से कौन-कौन से सिद्धांत जाने जाते हैं राज्य की उत्पत्ति के, तो दोस्तों दैवीय उत्पत्ति का सिद्धांत और सामाजिक समझौते का सिद्धांत और ऐतिहासिक सिद्धांत या विकासवादी सिद्धांत को दोस्तों राजनीतिक सिद्धांत के नाम से जाना जाता है। तो यहाँ से तीन प्रकार से प्रश्न पूछे जा सकते हैं। अगर राजनीतिक सिद्धांत पूछा जाए तो दोस्तों दैवीय उत्पत्ति का सिद्धांत और सामाजिक समझौते का सिद्धांत और ऐतिहासिक सिद्धांत या विकासवादी सिद्धांत को राजनीतिक सिद्धांत के नाम से जाना जाता है। और अगर हम उदारवादी सिद्धांत की बात करते हैं तो दोस्तों ये वाले दो सिद्धांत हो जाएंगे। और अगर हम समाजशास्त्रीय सिद्धांत के नाम से बात करते हैं कौन-कौन से सिद्धांत जाने जाते हैं, तो शक्ति का सिद्धांत और परिवार का सिद्धांत। ठीक है,
तो दोस्तों ये थी आज की क्लास। अगर आपको क्लास अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और साथ में दोस्तों एक कमेंट ज़रूर करें कि आपको ये क्लास कैसी लगी। और दोस्तों और इस प्रकार की वीडियो देखने के लिए हमारे sarthi coaching centre को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और साथ में दोस्तों इस वीडियो को अपने।